हवार यूपी के बलिया से है जहां पोलिस को नशे के कारोबार के खिलाफ बड़ी सफलता मिली है पोलिस ने उभाव थाना छेत्र के चोकिया मोड पर छापा मार कर रवाई करते हुए एक ट्रक सहित दोसो असी कुंतल गांजा बरामत करते हुए तीन अभ्युक्तों को ग्रफ्तार कर लिया है गांजे की कीमत लगबग एक करोड रुपए बताई जा रही है गांजे को नारियल से भरी बोरियों में छिपा कर विशाखा पत्नम से बलिया के रास्ते मउउ ले जाये जा रहा था आज दिन आंग साथ साथ बीश को उभाव पुलिस एसवजी वर सरुलांस के टीम वहाँ थाना अंतरगत चौकिया मोड के पास रात्र में अपराधियों के विशय में सोचना एकतर कर रहे थे और वहाँ वारता कर रहे थे उसी समय उन्हें सोचना मिली कि एक ट्रक चौकिया मोड से होते हुए आगे जाने वाला है जिसमें नारियल लदा हुआ है किन्तु अंदर उसके गाजा रखा हुआ है इस सूचना पर विश्वास करके सतरकता पूर्वक कुछ देर बाद आती हुई ट्रक को रोका गया रात्र में लगबग 4 बच कर 5 मिनट पर ट्रक को रोका गया था 16 दिकारी शिकंदरपुर को शूचना दी गई उनके समक्ष तलासी ली गई इसमें 280 किलो अवैत गाजा बरामद हुआ तीन बेक्तियों को ग्रफतार किया गया और अब योग पंजी कृत कर उनके वृद्ध विदिक कारिवाहियां की जा रहे हैं 120 दी प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका Life24 Media Institute, Admission Open, Registration के लिए कॉल करें 9560464170